दोस्तों, आप सबको पता है कि चारकोल जो है वो हमारी स्किन पर से जितनी भी इम्प्योरिटीज होती हैं उसको दूर करता है। जो पॉल्यूशन से हमारे you know दाग धब्बे हो जाते हैं, जो pores हैं वो क्लॉग हो जाते हैं, उसे ये ओपन करने में हमारी हेल्प करता है। इसीलिए यही सारी चीज़ों को सोच करके मैंने ट्राई किया la Organo का charcoal face wash. कैसा रहा मेरा एक्सपीरियंस वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले प्लीज़ इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर दीजिए, ताकि जब भी मैं आगे कोई न्यू वीडियो अपलोड करूंगी आप लोगों को पता लग जाएगा और आप मेरी किसी भी वीडियो को मिस नहीं कर पाएंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को हम दोस्तों मैं बात कर रही हूँ चारकोल के इस face wash की, जिसके अंदर ना सिर्फ चारकोल है बल्कि इसके अंदर है cinnamon और tea tree ऑयल, जो कि एजिंग को कम करेगा, pores को क्लीन करेगा, anti pollution है, साथ ही साथ ये आपके फेस पर से जितना भी ऑयल है उसे ये कंट्रोल करने में आपकी हेल्प करेगा।
तो दोस्तों ये है activated charcoal face wash La Organo की तरफ से। इसके अंदर चारकोल है जो हमारे स्किन को डीपली क्लेंस करेगा और हमारे स्किन को क्लियर और हेल्दी ग्लो देगा। ये जो है हमारे स्किन के ऊपर जितने भी डर्ट के माइक्रो पार्टिकल्स जो छुपे रहते हैं उसे खींच करके निकालेगा, जिससे हमारी जो स्किन है एकदम ही क्लियर और क्लीन हो जाएगी। जो pores बंद होते हैं उन्हें unclog करेगा, exfoliate करेगा हमारी स्किन की जो ऊपरी लेयर होती है। और साथ ही साथ आपको मॉइस्चर तो मिलेगा ही, क्योंकि Aloe Vera जो है वो मॉइस्चराइजिंग एजेंट है और हमारी जो स्किन है उसे dryness से भी दूर रखेगा। है aloe vera which helps to remove toxins, excess oil and soothes the skin, so you can fight the pollution all day long without worrying about your skin. और इसके अंदर है दोस्तों tea tree oil, जिसमें होती हैं स्किन रिपेयरिंग प्रॉपर्टीज़ और ये हमारे स्किन के sebum को, एक्सेस sebum को बैलेंस करने में हेल्प करता है, pores को क्लीन करता है, acne होने वाले जर्म से फाइट करता है। बाकी इसके अंदर cinnamon है, यानी कि दालचीनी है, जो कि एक अमेजिंग स्किन केयर ingredient है। हमारे स्किन पर hyperpigmentation को, acne को दूर करता है, स्किन को लाइटन और ब्राइटन करता है और जो साइंस होते हैं एजिंग के उन्हें डिक्रीज़ करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है।
तो दोस्तों अगर आप इस प्रोडक्ट को खरीदना चाहते हैं तो इसके सभी परचेज लिंक मैं दे दूंगी अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अगर आप चाहें तो खरीद सकते हैं वहां जाकर के। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.